लौकी के त आप तरह तरह के सब्जी खैले हो, पर आज हम लौकी और चना के एकदम डिफरेंट यूनिक और नई रेसिपी शेयर करे जाते हैं। तो हेलो फ्रेंड्स, कैसी बाटी आप सब? भोजपुरिया रसोई एंड ब्लॉग में आप सबके स्वागत बात है। देर कोने बात के चलिए के बनावल स्टार्ट कइल जा। ये लौकी के रेसिपी बनाए खातिर सबसे पहले हमनी के गैस पे रखे के कुकर और यहाँ पर हम 200 ग्राम चना के दाल ले ले हैं। एक अच्छी तरीका से हमनी के वाश करके कुकर में डाले के है। साथ में फ्रेंड्स हम यहाँ पर 400 ग्राम लौकी ले ले रही हैं। एक ही हम छिलका निकाल के एक ही बारीक बारीक कट कर देले हैं। तो लौकी के भी हमनी के चना के साथ ही कुकर में डाल देवे के है। साथ में हमनी के एक पिंच हल्दी डाले के है, आधा चम्मच नमक डाले के है। नमक आप अपने स्वाद अनुसार कम या ज़्यादा कर सकेनी। डेढ़ गिलास हमनी के एमन पानी डाल देवे के है। गैस के फ्लेम हाई कर देवे के है और पानी डालने के बाद हमनी के एकर ढक्कन लगा के तीन से चार सीटी आवे तक पका लेवे के है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकेली तीन से चार सीटी कुकर में आ गई बा। तो हमनी के एक बार चेक कर लेवे के। यहाँ पर आप देख सकेली हमनी के चना और लौकी अच्छे तरीका से पक चुकल बा। तो बस हमनी के इतना ही पकाए के है, ऐसे ज़्यादा ओवर कुक नहीं करे के ताकि ये दाल की तरह बन जाए। बिल्कुल यही तरीका से हमनी के बनाए के है। एक बाद यहाँ पर हम गैस पे कढ़ाई रख दिले हैं, एक बड़ा चम्मच सरसों के तेल डाल देवे के है। सरसों के तेल में लौकी के सब्जी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार होले। एक जगह पे अगर आप दूसर तेल भी यूज कर चाहते हैं तो कह सकेनी। जैसे ही तेल गर्म हो जाए हमनी के आधा पिंच जीरा डाल देवे के है, साथ में चार गो तेज़पत्ता डाल देवे के है। गैस के फ्लेम मीडियम रखे के है और यहाँ पर हम एक लाल मिर्च तोड़ के डालत हैं, बहुत ही अच्छा टेस्ट आला सब्जी में। अब यहाँ पर हम ले ले आटी एक मीडियम साइज के बारीक कटल प्याज और चार से पाँच हरी मिर्च। अगर आपके ज़्यादा तीखा पसंद है तो आप मिर्च और भी बढ़ा के डाल सकेली। मीडियम फ्लेम पे ही हमनी के के चला के गोल्डन होके तक भुने खवे। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकेली हमनी के प्याज जौन बा गोल्डन कलर में भुन चुकल बा। तो अब हमनी के मन कुछ मसाला ऐड कर जाए। तो हम यहाँ पर आधा पिंच हल्दी पाउडर डालत हैं। हल्दी पाउडर आपके कम डाले के काहे कि हमनी के दाल में भी डली रही हैं। दो चम्मच गरम मसाला साथ में डाल देवे के है, एक चम्मच धनिया पाउडर, साथ में आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और एक बारीक कटल टमाटर। साथ में हमनी के आधा कप पानी डाल देवे के है। पानी डालने से मसाला जन सूखा डल आटी ये थोड़ा हमनी के मसाला सॉफ्ट हो जाए, अच्छे तरीका से भुनी और सब्जी में बहुत ही अच्छा टेस्ट आई। अब हमनी के लहसुन और अदरक के बढ़िया से कूट के डाल देवे के है, बहुत ही अच्छा टेस्ट आवेला। तड़का के साथ आप एक न डालम नहीं तो जल जाई। आपके बाद में ही लहसुन अदरक के कूट के डाले के है। चला के हमनी के तब तक भुने के जब तक बढ़िया से टमाटर सॉफ्ट न हो जाए और मसाला से तेल रिलीज न हो जा। जितना ही अच्छा हमनी के मसाला के भुनम उतना ही अच्छा सब्जी में टेस्ट आई।
तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकेली हमनी के मसाला अच्छी तरीका से भुन चुकल बा। तब हमनी के जौन लौकी और चना के पका के रखले रहली पानी समेत ही एमन डाल देवे के है। अगर आपके एकर ग्रेवी कम लगत होखा तो आप एमन थोड़ा पानी और भी डाल के मिक्स कर सकेली, पर हमें यहाँ पर ग्रेवी ठीक लगता तो हम एमन पानी ना डालब। चला के अच्छे तरीका से मिक्स कर देवे के है और एक ढक के हमनी के 10 मिनट तक लो फ्लेम पे पकावे के है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर 10 मिनट हो चुकल बा और सब्जी हमनी के बन के तैयार हो चुकल बा। गैस बंद कर देवे के है और एकदम लौकी और Chana daal के मज़ेदार सब्जी बन के तैयार हो चुकल बा। खइले में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेला, तो आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करब। लौकी और Chana daal के ये सब्जी आप अपने घर पे बनाई और रोटी और चावल के साथ ही इंजॉय करी। तो फ्रेंड्स कैसन लगल आज की रेसिपी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। रेसिपी अच्छा लगल होखे तो नीचे एक लाइक के बटन बा, आप ओके ज़रूर प्रेस कर देब। ऐसे ही डिफरेंट और यूनिक रेसिपी देखल चाहत हई तो हमारे चैनल भोजपुरिया रसोई एंड ब्लॉग के फटाफट से सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन के प्रेस कर बिल्कुल भी नहीं भूलब, ताकि हम कोनो भी वीडियो अपलोड करी तो ओकर नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुँचे। तो फ्रेंड्स फिर मिलल जाए कोनो नई रेसिपी में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।